यदि आप आज के इस वीडियो को अंत तक देखते हैं तो मुझे तो इस बात का विश्वास है कि जब भी स्पोकन इंग्लिश की बात होगी तब आप मुझसे यह कहेंगे you are always in my heart. तो आइए इसी के साथ यह सीख लेते हैं कि अंग्रेजी के इन शब्दों you are always in my heart का हिंदी भाषा में क्या अर्थ होता है। देखिए, इन शब्दों में यू का अर्थ है आप, एवं आर का अर्थ है हैं, एवं ऑलवेज का अर्थ है सदैव, एवं माई का अर्थ है मेरे, एवं हार्ट का अर्थ है हृदय। और इस प्रकार you are always in my heart का हिंदी में अर्थ है कि आप सदैव मेरे हृदय में हैं। यहाँ पर यदि आप तुम शब्द का उपयोग करते हैं तो इस वाक्य का हिंदी अर्थ बन जाता है कि तुम सदैव मेरे हृदय में हो। एवं यहाँ पर यदि आप तू शब्द का उपयोग करते हैं तो you are always in my heart वाक्य का हिंदी अर्थ है तू सदा मेरे हृदय में है। यह वाक्य अधिकतर आप अपने ऐसे प्रियजनों को कहेंगे जिनके साथ आपका एक लंबे समय से स्नेह का रिश्ता रहा है। हाँ, अधिकतर यह शब्द प्रेमी प्रेमिका अथवा पति पत्नी के बीच उपयोग में लाए जाते हैं, परंतु ऐसा कोई बंधन नहीं है। जैसा कि इस वीडियो के आरंभ में मैंने आपसे कहा था, यदि आप इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो आप स्पोकन इंग्लिश के विषय में जब भी बात चलेगी तो मुझसे कह सकेंगे कि you are always in my heart. यहाँ पर ऐसा कहने का मेरा तात्पर्य यह है कि मेरी ऐसी आशा है कि इस वीडियो एवं मेरे इस चैनल के अन्य वीडियोस को देखकर आप इंग्लिश स्पीकिंग अच्छे से सीख जाएंगे एवं जब भी आगे चलकर स्पोकन इंग्लिश की बात होगी तो आपको मेरे इस चैनल की याद अवश्य आएगी और इस प्रकार आपका यह वाक्य you are always in my heart यहाँ पर सही उपयोग में आ पाएगा। अब मेरा यह सोचना सही है या नहीं एवं इस विषय के बारे में आपके क्या विचार हैं, यह आप कमेंट सेक्शन में मेरे साथ अवश्य साझा करिए। और मेरा आपसे एक आग्रह और है, मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए।